हेई स्टुडेंस आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Read and Achieve Classes में स्टुडेंस आज हम लोग पढ़ेंगे Exponent Class 7 की जो Exponent Success है वो स्टुडेंस आज हम लोग शुरू करेंगे सबसे Basic से ठीक है तो इसलिए आपने अगर आपको कोई इसलिए टेंसल लेना ही नहीं है क्योंकि हम Basic से शुरू कर रहे हैं चलिए Students शुरू करते हैं सबसे पहले Students आप 5 into 5 into 5 into 5 into 5 into 5 इक्वल टू हम क्या लिखते हैं 5 to the power 5 देखे इसी फॉर्म को यह जो ऐसे इस फॉर्म में लिखा हो इसी Notation को Exponential Form कहते हैं अब यहां पे Exponential Form में ध्यान रखना है कि इसे हम लोग Base कहते हैं और इसको Power कहते हैं या इसको Exponent भी कहा जाता है और ध्यान रखे इसका एक और Name है इसे Index भी कहा जाता है इसे Index भी कहा जाता है इसका 3 Name है समझ रहे हैं आप यानि यह 5 into 5 into 5 into 5 5 equal to 5 to the power 5 कहते हैं यह Base है और यह इसे यह जो उपर है इसे Power कहते हैं Exponent कहते हैं यह Index कहते हैं अब यह तो Simple Form में है Integer के Form में अब हम लोग एक Fraction वाला भी लेके लेते हैं 2 by 5 हो गया जैसे into 2 by 5 into 2 by 5 into 2 by 5 into 2 by 5 यह कितने times है 4 times तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं 2 by 5 to the power 4 अब इसमें यह 2 by 5 फूरे जो है यह 2 by 5 देख रहे हैं आप यह हमारा क्या होता है Base और यह जो 4 है यह 4 यह हमारा क्या power है यह इसको आप exponent कहिए यह index भी कह सकते हैं जो भी कहना आपको अब इतनी तो आपको समझ आ गई कि basic जो यह चीज है इसी को हम लोग क्या कहते है exponent अब exponent के बाद इसके law हम लोग को पढ़ना होता है main यह है और देखिए यह बहुत important है law of exponent अगर आप इसको समझ गए तो आप अपने exercise के सारे questions सही तरीकों से solve कर पाएंगे कोई problem ही नहीं रहेगी जब आप law इसका समझ जाते हैं तो सबसे पहली law जो है exponent की वो है सबसे पहली law की बाद कर रहा हूं exponent की वो यह है कि a by b का power अगर आपके पास क्या है a by b का power m है और यह into में है फिर से a by b का power क्या है आपको n है यानि base दोनों का a by b है और एक का power m है दूसरे का power n है तो इस case में a by b का power हम लोगों को m plus n हो जाता है अब यह rule यह कहता है कि power exponent का जूड़ जाता है अगर दो exponent का base से हो जैसे यह exponent a by b है base इसका अफावई by b है power दोनों का अलग है एक कायम है दुसरे कायम है लेकिन base से हम है तो दोनों के बदले एक ही base आ जाता है लेकिन क्या the side exponent के power जो है हो दोनों sum हो जाता है M plus n हो just n हो 7, देखिए दोनों का base सेम है और दोनों है किसमें product में गुना में, तो that means आप क्या कर दीजिए, 2 by 5 to the power 3 plus 7 यानि हम लोग का answer जो होगा, वो हो जाएगा 2 by 5 to the power 10 यही हमारा क्या होगा, answer होगा तो यह first law था first law आपको समझ आया आशा करता हूँ कि आगया होगा, चलिए अब मैं इसकी exponent की first law यह थी अब second law की बारे में बात करता हूँ देखिए, second law जो है यह just a by b का power हम लोग के पास m है और divided y है, किस से a by b के power n से यानि दोनों के बीच, base से और divide का sign हो, तो यह हो जाता है a by b का power m minus n समझें students, अगर a by b का power m हो और उसको divide कर दें, a by b का power n से, तो a by b का power m minus n होता है, अब इस rule में ध्यान रखिए, कि base अगर same रहे और क्या रहे, divide में रहे, तो क्या होता है exponent का power, यह exponent का ही उसका subtraction हो जाता है example के लिए देखिए 3 by 7 का power हमारे पास 9 है, इसको divide कर देते हैं हम लोग 3 by 7 के power 4 से तो हमारा result होता है 3 by 7 to the power 9 minus 4 equal to 3 by 7 to the power 5 3 by 7 to the power 5 क्या होता है, हमारा answer होता है, आया समझ? चलिए, अब हम इसके बाद और यह simple भी हो सकता है, ऐसा नहीं है जैसे 6 का power भी 9 है हमेशा fraction के form महीं नहीं हो 6 का power जैसे 7 है तो दोनों का base सेम है तो हम लोग 6 का power क्या हो जाएगा 9 minus 7 equal to 6 का power 3 हो जाएगा आपका answer है समझ अब हम लोग का तीसे अलाव जो है, यह तीसे अलाव वो देखते है यह थर्ड अलाव जो exponent का है वो क्या है कि A by B का power अगर M रहे तो हम लोग A का भी power इसे M लिख सकते हैं और B का भी power M लिख सकते हैं कोई problem है, दोनों का अलग-अलग power हम लिख सकते हैं जैसे example के लिए जैसे 7 by 6 का power हम लोग के पास क्या है 6 है तो इसको हम लोग 7 का power भी 6 लिख सकते हैं और 6 का power भी 6 लिख सकते हैं इसमें कोई problem नहीं है अब चलिए यह बहुत easy law है 4 था देखे, 4 था क्या कहता है अगर A by B का power M रहे और इसका भी कोई power further क्या रहे N रहे तो यह हो जाता है A by B का power M N क्या हो जाता है A by B का power M N समझाया होगा कि अगर A by B का power क्या रहे A by B का power अगर M रहे और उसका भी power N रहे तो यह A by B का power M N हो जाता है जैसे example के लिए देखे हमारे पास एक 2 by 7 एक fraction है जिसका पावर six है और फर्द इसका भी पावर हम लोगे पास ऐट है अगर तो यह हो जाएगा 2 by 7 का पावर ragade 48 ए फिर simple में भी आगर हमारे पास 6 का पावर 5 है और इसका भी फर्द फावर 5 है तो यह होजए टो यह 6 का पावर 25 यह 5 into 5 multiply होके क्या हो जाता है 25 चलिए अब पांचमा जो लाज है उस पे चलते हैं अगर किसी के a by b का power m है ठीक है अगर हम पलट दें इसको पलट दें तो ये अगर हम exponent को पलट दें fraction को पलट दे by a कर दे तो ये power minus m हो जाएगा अब ये power क्या हो जाएगा minus m जैसे हमारे पास समझ गए एकर a by b का power m है अगर हम इस fraction को पलट दे by a कर दे तो ये power minus m हो जाएगा क्या हो जाएगा minus m जैसे example के लिए हमारे पास 7 by 6 का power क्या था 3 लेकिन अगर हम पलट दें इसको 6 by 7 का power ये क्या हो जाएगा minus 3 हो जाएगा पलटने से power minus 3 शात्मा रूल लेके लिए एक by b to the power 0 रहे तब भी 1 और 1000 to the power 0 रहे तब भी 1 और 1000 to the power 0 रहे तब भी किसी भी exponent का power अगर 0 तो उसका value 1 होता है अब देखिए आपने अगर ये 7 rule को सही से समझा होगा और सही से remember करेंगे तो आपके exponent की सारी question solve हो जाएगी लेकिन मैं example करें आपको 2 question solve करके दिखाऊंगा जिसमें आपके सारे rule आ जाएगे और आप समझ जाएगे कि कैसे हम लोग solve करेंगे exponent के problems को देखिए first question है कि 3 to the power 5 into 10 to the power 5 into 25 by 5 to the power 7 into 6 to the power 5 ये हमारा question है example लिया है question चलिए इसको solve करते हैं सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि exponent के form में जो नहीं है उसको change कर लिजे ये तो 3 to the power 5 और ये देखिए ये 10 to the power 5 है ना इसको लिख लिजे 2 into 5 10 को लिख सकते है 2 into 5 और इसका power 5 लिख लिजे और into 25 को क्या लिख लिजे 5 का power 2 by इसमें नीचे में जो है इसको 5 to the power 7 लिख सकते हैं और इसको 6 to the power क्या लिख सकते हैं 5 कोई problem नहीं अब देखिए ये इसको क्यों लिख है ऐसे तो देखिए ये rule है थोड़ा सा मैं आपको इधर समझा दे रहा हूं इस rule को कि अगर आपके पास कोई A B का power 5 रहे तो इसको आप A का भी power 5 लिख सकते हैं into B का भी power क्या लिख सकते हैं 5 लिख सकते हैं तो यही हमारा 10 ये A B के form है तो हम लोग इसको ऐसे लिख लेंगे 3 to the power 5 into 2 का भी power 5 लिख लेंगे और 5 का भी power 5 लिख लेंगे into 5 to the power 2 तो पहले से हैं by क्या हो जाएगा 5 to the power 7 into 6 to the power 5 अब इस step में यही एक रूल है दोस्त अगर अगर a का भी पावर 5 रहे और b का भी पावर 5 रहे तो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं? AB का पावर 5 लिख सकते हैं, ठीक है, इसी का उल्टा है, जैसे यहां AB का पावर 5 था, तो इन्टू इस दोनों को A का पावर 5, इन्टू B का पावर 5 लिख सकते थे, उसी तरीका से, इधर अगर AB का पावर 5 रहे, बी का भी पावर 5 दो है तो इसको A, B का पावर 5 लिख सकते हैं तो चलिए यहां वही हम लोग करते हैं 3 इंटू 2 का पावर हम 5 लिख सकते हैं इंटू यहां पे 5 और देखे 5 बेस सेम है अब पावर अलग-अलग है तो जोड़ दीए क्योंकि multiply में है तो 5 अब 5 पलस 2 कितना हो जागा 7, by 5 का पावर 7 इंटू 6 का पावर क्या हो जागा 5, equal to देखें यहां से देखें यहां से समझा देता हूं ध्यान नहीं गया मेरा, अब मैं लिख दिया हूं और 5 का पावर 2 इस दोनों को सम करके लिख दिया तो 5 का पावर 7 हो गया ठीक है, 5 पलस 2, 7 नीचे में 5 का 7 पहले से है 5 का पावर 7 और 6 का पावर 5 पहले से ही है यह 5 to the power 7 और 5 to the power 7 cancel हो गया, नीचे देखें यहां से 6 to the power 5 क्योंकि कुर्कि का आप इस एक्जांपल के साथ एक question और यहां शारे से ओरी के साथ यह question भी आपको समझा दिया और आप समझ गए होंगे और मैं आपको एक्जांपल के लिए एक question और ले रहा हूँ ताकि आपका थोड़ा सा सारा कुछ कुछ क्लिएर हो जाए चलिए मैं एक question ले रहा हूँ यह example number 2 आपके लिए वो यह है कि minus 2 by 3 to the power 7 divided by minus 2 to the power 3 to the power 4 देखिए आप गौर से दोनों का base same है और divide में तो that means आपको base तो same रखना है और power को क्या कर देना है subtract कर देना है ऐसे subtract कीजेगा तो आपको क्या result आएंगे minus 2 by 3 का power 3 यही हो जाएगा आपका answer thank you दोस्त देखने के लिए और मुझे लगता है कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो please वीडियो को like कर दिजे मैं आपके लिए पूरे exercise भी लाओंगा जिसका link मैं आपको इसी वीडियो के नीशे में दे दूँगा पूरे exercise का solution 5a जो है आपकी उसकर thank you